दोस्तो इस वीडियो में हम राजिस्थान के एक बेहद खूबसूरत हिली स्टेशन माउंट आबू के बारे में कम्प्लीट टूर इन्फोर्मेशन देने जा रहे हैं माउंट आबू राजिस्थान का एक मात्र हिली स्टेशन और मौस्ट फेवरेट टूरिस्ट स्पॉर्ट है जिसे राजिस्थान का शिमला भी कहा जाता है यह हैं उचे पाहर, चारो और घनी हरियाली और ठंडे एट्मोस्टफेर के कारण राजिस्थान के टॉप टूरिस्ट प्लेसिस में से एक है तो अगर आप राजिस्थान में शिमला जैसी किसी ठंडी जगह या कहें तो माउंट आबू की ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल प्रफेक्ट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम आपको माउंट आबू को लेकर कम्पलीट टूर इनफोर्मेशन देने वाले हैं जैसे कि माउंट आबू कैसे पहूँचना है कहां रुखना है खाने पिने की क्या सुविदा है माउंट आबू में कहां-कहां घूम सकते हैं कितने दोनों का तूर प्लान करना चाहिए और सबसे बेस टाइम क्या रहेगा माउंट आबू घूमने के लिए इन सब की जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी तो बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंतर तक और सब्सक्राइब कीजे ट्रेवल ट्रेकर यूट्यूब चैनल को वे नोटिफिकेशन का बेल आइकन का बटन भी दबाएं दोस्तो राज 스ान के सिरोही जीले में इस्थित माउंट आवू अरावली माउंटेंस रेंज के ऊचे पहाड़ों पर इस्थित है और राजर्स्तान का सबसे ज्यादा ठंडा और सबसे ज्यादा बारिष वाला स्थान है राजिस्तान के सिरोही जीले में इस्थित माउंट आबू अरावली माउंटेनस रेंज के उचे पहाड़ों पर इस्थित है और राजिस्तान का सबसे ज्यादा ठंडा और सबसे ज्यादा बारिशवाला स्थान है अधिकांस गर्मियों में और मांसून के दोरान यहां हर साल लाखों की संक्या में टूरिस्ट घूमने आते हैं तो आईए सबसे पहले जानते हैं कि माउंट आबू पहुंचना कैसे है तो यहां आपके पास तीन ओप्सन्स हैं ट्रेन बस और एरोपलेन और इन तीनों ही ओप्सन्स से आपको सबसे पहले पहुंचना है उधैपुर करने के लिए आप यह तो बस ले सकते हैं या फिर टेंपो ट्रेवलर के द्वारा जा सकते हैं यहां लोकल बस का किराया लगबग 60-70 रुपे और टेंपो ट्रेवलर का किराया 200-300 रुपे के आसपास होता है और दूसरे उप्सन की बात करें तो वह है आपका फ्लाइट यह आप माउंट आबू के दूसरे नज़दी की एरपोर्ट एहमदाबाद तक आ सकते हैं यहां एहमदाबाद से माउंट आबू की दूरी लगबग 225 किलोमेटर है एरपोर्ट पहुंचने के बाद उसके आगे की दूरी को आप स्टेट ट्रांसपोर्ट की बस द्वारा टें इंडिया के मुख्य सेरों से डारेक्ट उदैपूर या जैपूर के लिए सरकारी रोडवेज या प्राइविटेबर से मिल जाएंगी जो आपको उदैपूर पहुंचा देंगी उदैपूर पहुंचने के बाद फिर उसके आगे की जर्नी को आप माउंट आबू तक पूर मौस्ड पॉ्पॉप्स बेना अधिक फाइदमंद होगा क्योंकि नक्की लेक के आस पासी सबसे अधिक होटल्स, रेस्टूरेंट्स, टेक्शी स्टैंद्स, और शोपिग के लिए मार्किट्स अवैलेबल हैं। इस्टेक के लिए धर्मशाला भी अवेलेबल है जो एक अच्छा उप्शन है अब बात करें यहां के लोकल टूरिस प्लेसिज को विजिट करने की तो यहां के टैक्सी स्टेंड से आप लोकल टैक्सी हायर कर सभी लोकल टूरिस प्लेसिज को घूम सकते हैं जहां टैक्सी के क माउंट आबू के सभी डूरिस डेस्टिनेशन को कवर कर सकते हैं बात करें यहां किराएगी तो यहां बुलट का रेंट 700-800 रुपे बढ़े और नॉर्मल बाइक या स्कूटी का रेंट 300-500 रुपे के बीच होता है दोस्तों अब जानते हैं यहां के मॉस्ट फेमस टूरिस प्लेसिस के बारे में नंबर वन नक्की लेक आप माउंट आबू में घूमने की सुरुवात नक्की लेक से ही कर सकते हैं नक्की लेक चारों और पहाड़ियों से गिरी हुई मीठे पानी की राजिसान की सबसे उची और सबसे पॉपुलर जील है यह ज लोटिंग फोटोग्राफी और सुंदर हर्याली का आनंद ले सकते हैं नमबर टू दिलवाडा जैन मंदिर दिलवाडा जैन मंदिर माउंट आबू से धाई किलोमेटर दूर अरावली पहाडियों के बीच इस्तित है यह मंदिर जैन धर्म के लोगों का सबसे पॉपुलर और सुंदर तिर्ठिस्थल है दिलवाडा मंदिर अपनी संगवर्मर के स्ट्रक्शर कि वजह से काफी फेमस है इस मंदिर के निर्मान में संगवर्मर का इस्तिमाल देखने लाइक है यह है वाइड लाइफ सेंचुरी राजिस्थान के अरावली माउंटेन्स रेंज में स्थित है जो नेचर और एनिमल लवर्स लोगों के लिए एक परफेक्ट प्लेस है यहाँ पर सेकड़ों की संख्या में पेड़ पोदो सहित पक्षियों की अनेक देशी और माईग्रेट प्रजातिया है हरियाली से गिरे होने का अलावा इस वाइल लाइफ सेंचुरी में अलग अलग प्रकार के जानवरों की प्रजातिया भी पाई जाती है अगर आप नेचर को करीब से देखना चाहते हैं तो यहाँ जरूर विजिट कर सकते हैं माउंट अबू में नक्की लेक के पास संसेट पॉइंट है संसेट के टाइम यहाँ से आप पहाड़ियों के पीछे चिपते सूरज को साथ साथ अरावली माउंटेंज रेंज का अमेजिंग व्यू देख सकते हैं माउंट अबू ट्रिट के दोरान इस खूबसुरों जगे को जरूर विजिट करना चाहिए गुरू सिखर माउंट टाबू ही नहीं बलकि पूरे राजिस्तान के अरावली रेंज की सबसे उची चोटी है जो माउंट टाबू से करीब 15 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है इस सिखर से पूरे माउंट टाबू साहित आसपास के छेतर का बहुती सुन्दर नजारा दिखाई दिता है यहाँ पर एक मंदिर भी बना हुआ है जिसको भी आप विजिट कर सकते हैं यहाँ पर आने वाले सभी टूरिस्ट इस मंदिर को ज़रूर विजिट करते हैं इस मंदिर के परीसर में गाएं की एक मूर्ती से पानी की एक धारा बहती रहती है इसी कारण इस जगे को गोमिक मंदिर के रूप में जाना जाता है इस मंदिर तक महुँचने के लिए 700 सीडियों की चड़ाई करनी पड़ती है और यह मंदिर गुरू वसिष्ट को भी समर्पित है नमबर एट टॉड रॉक टॉड रॉक एक मेंडक जैसे आकार का अनोखासा पत्थर है इस पत्थर को माउंट आबू की पहचान माना जाता है माउंट आबू पहुचने वाले लगबख सभी टूरिस्ट इस जगह को ज़रूर विजिट करते हैं दोस्तो इन सब के भी अलावा माउंट आबू में घूमने के लिए कई और फेमस टूरिस्ट प्लेसेस हैं जहां आप विजिट कर सकते हैं जैसे अचलगड किला, ब्रह्म कमारी पीस पार्क, ट्रेवोस टैंक और रगुनात मंदिर आदी दोस्तो अब बात करें यहां जाने के सबसे अच्छे समय के बारे में तो माउंट आबू जाने का सबसे अच्छे समय मांसून और सर्दियों के दोरान है इसका मतलब यह है कि आप जुलाई से फरवरी तक कभी भी माउंट आबू की सहर कर सकते हैं वहीं बात करें यहां पर खाने पीने की तो माउंट आबू में कई अच्छे रेस्टोरेंट्स और होटल्स अवेलेबल हैं जिनमें आपको राजिस्थान के लोकल फूड आइटम्स के साथ साथ इंडिया के हर प्रकार का फूड यहां के मेन्यू में मिलेगा बाकी खाने की एवरेज कोस्ट लगबख 400-500 रुपे एक दिन के लिए पर परसन आ जाती है बात करें माउंट अबू ट्रिप के लिए कितने दिनों का प्लान करना चाहिए तो 2-3 दिन काफी है अच्छे से एक्स्प्लॉर करने के लिए तो दोस्तों ये थी माउंट अबू के बारे में कम्प्ली टूर इंफोर्मेशन इसके अलावा इस ट्रिप को लेकर आपका कोई भी क्वेशन ये क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं उमीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कमेंट शेर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करें